DCP mix study channel, all students welcome. Biology level top and most question video start. First question, दूध के दही के रूप में जमने का कारण है। Option A mycobacterium, option B staphylococcus, option C lactobacillus, option D खमीर यानी यीस्ट। तो दूध के दही के रूप में जमने का कारण है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी लैक्टोबैसिलस करेक्ट आंसर। आपको वो जानकारी देना चाहेंगे कि लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है जो स्त्रियों की योनि में तथा मानवों के आहार नाल में पाया जाता है। इनका आकार दंड यानी रॉड जैसा होता है। इसके अलावा यह जीवाणु दूध से दही बनाने में सहायक होता है। ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, मोस्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतुओं में होने वाली फूट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? ऑप्शन ए जीवाणु, ऑप्शन बी कवक, option C protozoa, option D विषाणु। तो जंतुओं में होने वाली फूट एंड माउथ रोग वो होता है ऑप्शन नंबर डी यानी विषाणु के कारण होता है। करेक्ट आंसर है। आपको बताना चाहेंगे कि मुंहपफा या मुंहपका खुर खुरपका जिसे कहते हैं रोग, फूट एंड माउथ डिसीज, विभक्त खुर वाले पशुओं का अत्यंत संक्रामक एवं घातक विषाणु जनित रोग है और यह गाय, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर आदि पालतू पशुओं एवं हिरन आदि जंगली पशुओं को होता है। ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, ये भी मोस्ट क्वेश्चन है और इस जानकारी को लेते हुए वीडियो पर प्रकाश करें। थर्ड क्वेश्चन है आपके बीच, कौन एक जीवित जीवाश्म यानी लिविंग फॉसिलस कहलाता है? Option A Dryopteris, option B Cycas, option C Pinus, option D ginkgo. तो इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी जिंकगो। देखना है करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे स्टूडेंट्स कि जिंको इसे एंटी अंटम या एडी अंटम के आधार पर मेहन हेयर ट्री के रूप में भी जाना जाता है।
पेड़ की एक अनोखी प्रजाति है जिसका कोई नज़दीकी जीवित संबंधी नहीं है। जिंको को अपने स्वयं के ही वर्ग में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें एकल वर्ग जिंकोप्सिडा, जिंकोएल्स, जिंकोएशिया, जीनस जिंको शामिल है और यह इस समूह के अंदर एकमात्र विद्यमान प्रजाति है। यह जीवित जीवाश्म का एक सबसे अच्छा ज्ञात उदाहरण है, क्योंकि जी बाइलोबा के अलावा एंकोलिस जीन्स के बाद से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? Option A Kamal, option B सूर्यमुखी, option C Rafflesia, option D glory lily. तो इन सभी में से सबसे बड़ा जो पुष्प है स्टूडेंट्स वो हमारे हिसाब से होगा ऑप्शन नंबर सी यानी रेफ्लेसिया। देखना है करेक्ट आंसर है कि नहीं। जी हाँ, करेक्ट आंसर है, आपके स्क्रीन में भी दिख रहा है। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि रिफ्लेसिया मुख्यतः मलेशिया एवं इंडोनेशिया में पाया जाने वाला एक आश्चर्यजनक परजीवी पौधा है, जिसका फूल वनस्पति जगत के सभी पौधों के फूलों से बड़ा लगभग एक मीटर व्यास का होता है और इसका वजन 10 किलोग्राम तक हो सकता है लगभग। इसको भी ध्यान में रखते हुए पढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपके बीच है, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? ऑप्शन ए ईख, ऑप्शन बी मूंगफली, ऑप्शन सी बादाम, ऑप्शन डी साइकस। तो वो पौधा होता है स्टूडेंट्स ऑप्शन नंबर डी यानी साइकस करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि साइकस एक जीनस है जिसमें छोटे ताड़ जैसे पेड़ होते हैं, जिन्हें आमतौर पर साइकस कहा जाता है। यह विभाजन के अंतर्गत आता है और साइकोडोफाइटल माना जाता है कि 280 मिलियन वर्ष पूर्व साइकिड्स का पर्मियन में विकास हुआ था। अब तक दुनिया भर में लगभग 305 प्रजातियां देखी जा सकती हैं। उनमें से लगभग 70% प्रजातियां चीन, वियतनाम, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका और मैक्सिको के मूल निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लंबा जीवित वृक्ष है? Option A eucalyptus, Option B sequoia, option C देवदार, ऑप्शन डी पर्णांग। तो सबसे लंबा जीवित वृक्ष है स्टूडेंट्स वो है ऑप्शन नंबर बी यानी सिकुआ। जी हाँ, करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य के सिएरा नेवादा ढलानों के सबसे बड़े पेड़ को देखा जा सकता है। ग्रेट सिकुआ नामक यह पेड़ सिकुआ डेंड्रॉन वंश का है और इसका जातिगत नाम जाइगे सिस्टम या स्टियम है और इस सबसे अधिक मोटे पेड़ का व्यास 12 मीटर तथा कुल ऊंचाई बयासी मीटर है और भूमि से चौवन मीटर की ऊंचाई पर इसका तना चार मीटर मोटा है और इसकी सबसे लंबी शाखा की लंबाई बयालीस दशमलव तीन मीटर तथा व्यास एक दशमलव आठ मीटर है। इसके तने का कुल आयतन चौदह सौ एक दशमलव आठ चार घन मीटर है। अमेरिका के सिकुआ राष्ट्रीय पार्क में इस प्रकार के तीन सौ से अधिक पेड़ हैं। इनमें से कुछ का नाम अमेरिका के प्रसिद्ध व्यक्तियों के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके बीच, बांस को किसमें वर्गीकृत किया जाता है? ऑप्शन ए वृक्ष में, ऑप्शन बी घास में, ऑप्शन सी झाड़ में, ऑप्शन डी अपतृण में। तो बांस को वर्गीकृत किया जाता है वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी घास में। जी हाँ, करेक्ट आंसर है। देख लीजिए, आपको जानकारी देना चाहेंगे कि हशीश भांग के पौधे से तैयार गया एक मादक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बीच उपस्थित है, केसर मसाला जिसे कहते हैं सॉफ्रन स्पिस बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? ऑप्शन ए पत्ती जिसे लीफ कहते हैं, ऑप्शन बी पंखुड़ी जिसे पेटल कहते हैं, ऑप्शन सी बाह्य दल जिसे स्पेल कहते हैं, ऑप्शन डी वर्तिकाग्र जिसे स्टिग्मा कहते हैं। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी वर्तिकाग्र। करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे केसर एक प्रकार का मसाला है जो क्रॉक्स सटाइवस लीनियस के फूल के वर्तिकाग्र से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल में कौन सा फॉरफिरिन होता है? Option A magnesium, option B calcium, option C लौह या आयरन, ऑप्शन डी टिन। तो क्लोरोफिल में फॉरफिरिन होता है वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी मैग्नीशियम। करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे।
कि क्लोरोफिल एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक है। यह वर्णक पत्तों के हरे रंग का कारण है। यह प्रकाश संश्लेषण का मुख्य वर्णक है। इसे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी कहते हैं। इसका गठन कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा मैग्नीशियम तत्वों से होता है। क्लोरोफिल ए तथा क्लोरोफिल दो प्रकार का होता है। यह सभी स्वपोषी हरे पौधों में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक है। ऑप्शन ए फास्फोग्लिसरिक अम्ल, option B starch, option C glucose, option D diphosphoglyceric अम्ल। तो प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक है तो वो है ऑप्शन नंबर सी यानी ग्लूकोज। देखना है करेक्ट आंसर है। जी हाँ, करेक्ट आंसर है। आपको जानकारी देना चाहेंगे कि प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड भोजन बनाने वाले अभिकारक पदार्थ होते हैं, जबकि ऑक्सीजन और कार्बोहाइड्रेट इसके उत्पाद हैं। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से प्राप्त अंतिम उत्पाद कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज और स्टार्च होता है। प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक ग्लूकोज है। Thanks for watching students. Video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने मित्रों के पास शेयर करें, अंत में सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।